आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
CGST कमिश्नर ललन कुमार ने आर थ्री बी रिटर्न दाखिल करने के लिए व्यापारियों से अपील की है। उनका कहना है कि तमाम ऐसे व्यापारियों की लिस्ट उन्हें मिली है जो कई माह से अपना रिटर्न नहीं जमा कर रहे हैं। ऐसे में उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। उनको अपना रिटर्न तुरंत दाखिल कर देना चाहिए।
जिन व्यापारियों ने जीएसटी में अपना रजिस्ट्रेशन करा रखा है, उनको जीएसटी आर थ्री बी भरना जरूरी है। बताया जा रहा है कि अभी तक कई कई हजार व्यापारियों ने अपना रिटर्न पिछले छह बार से जमा नहीं किया। CGST कमिश्नर ललन कुमार का कहना है कि जीएसटी आर थ्री बी लगभग चार हजार पाँच सौ सतासी लोगों ने नहीं दाखिल किया। ऐसे में सभी से अपील की है कि व्यापारी अपना रिटर्न दाखिल कर दें।
हमारे आगरा के अंदर करीब साठ हज़ार रेगुलर रिटर्न फाइलर हैं और मैं सभी ऐसे करदाताओं से जिन्होंने अभी तक रिटर्न दाखिल नहीं की है, एक हों या एक से ज़्यादा हैं, कई हमारे पास ऐसी फिगर्स आई हैं अभी दिल्ली से, जिसके अंतर्गत करीब चार हज़ार पाँच सौ सत्तासी ऐसे टैक्स पेयर्स हैं जिन्होंने छः या उससे ज़्यादा रिटर्न दाखिल नहीं किया और विभाग ने उसके रिटर्न नहीं दाखिल करने के कारण नियमानुसार इनके रिटर्न कैंसिल करने की प्रक्रिया आरंभ कर दी है।
कमिश्नर ललन कुमार का कहना है कि उनके पास दिल्ली से ऐसे व्यापारियों का डाटा आ चुका है। लगभग 2000 व्यापारियों को नोटिस भी भेजा जा चुका है। अगर वो अपना रिटर्न दाखिल नहीं करते तो उनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल किया जा सकता है। इस अवसर पर कमिश्नर ने सभी को आने वाले नववर्ष की बधाइयाँ भी दी।
तो मैं उन सभी से खासकर चार हज़ार पाँच सौ सत्तासी जो टैक्स पेयर्स हैं उनसे और ऐसे और भी जो करदाता हैं जिन्होंने एक या उससे पाँच के बीच रिटर्न दाखिल नहीं किया, सभी से मैं अनुरोध करूँगा कि आप अपने रिटर्न दाखिल कर दें, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ ये है कि देश के प्रधानमंत्री और हमारी वित्त मंत्री महोदया लगातार इस प्रयास में लगे हैं कि देश प्रगति के पथ पे जाए और इसमें आपके द्वारा दिए गए कर का काफ़ी बड़ा योगदान है। एक बड़ा हिस्सा जो है जन कल्याण हेतु लगता है। तो मेरी आप लोगों से बड़ी मार्मिक अपील है कि आप कृपया अपना सरकार के ख़जाने में योगदान अपना अंश डालें और सही समय पे डालें और उसकी प्रक्रिया जो है रिटर्न दाखिल से ही होती है।
विभाग में लगभग साठ हजार से ज्यादा व्यापारियों का रजिस्ट्रेशन है, लेकिन तमाम व्यापारी हैं जो पंजीयन लेने के बाद भी रिटर्न दाखिल नहीं कर रहे। रिटर्न और राजस्व को लेकर वित्त मंत्री और सरकार भी गंभीर है। व्यापारियों को समझना होगा कि देश के विकास के लिए उन्हें राजस्व देना चाहिए। अपनी आय का सही आंकलन कर रिटर्न और टैक्स देना चाहिए ताकि देश के विकास का पहिया अच्छी तरह से चल सके। सी न्यूज़ के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।